अचाने से मेरे दुपट्टा खीचाया बहुत जोड से मैंने सोच क्या हो रहा है जर मैंने पीछे मुडी तो मेरे कमर पे उस आदमी का हाथ था और दुपट्टा वह जोतीकुमार खीच रहा था मेरी माँ पीछे से चिलाई मेरे हस्पिन ऐसे ऐसे होने लगे पूरा पसीना उनको चल गया कुछ बोल नहीं पा रहे थे वह जब हम लोग ठीक थे ना मैं बाहर निकलती थी ना कोई मुझे ऐसे देखता था ना नॉर्मली ही तो कहते थे आख निकाल लूगा क्या सोच के इसक का अबलपुर में लोकल हॉस्पिटल लेके आये वहां पर अड्मिट कर आये हमने मेरी मदर की भी तब्यत खराब थी मेरी ममी और मेरी हस्बेंड दोनों एक साथ अड्मिट हुए उहां पर इतनी लापरवाही हुई उनके साथ इतनी लापरवाही हुई डॉक्टर्स आते थे बस विजिट के लिए दस मिनट देखके गए उसके अलावा जितने भी वहां पर नर्स थे सारे के सारे जलात थे सर कोई दवाई तक नहीं देना चाहता था पेसें मेरी मदर तचुड बेटर कंडिशन में थी थोड़ी मेरे हस्बेंड बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय सुन लिया होगा कि कितनी मुश्किल से मिल रहा है, डॉक्ट ने वह सजेस्ट किया, मेरे दो दो पेसिंट थे वहां हमने बहुत मुश्किल से अरेंज किया,iantes being शॉआख फ्लोर पर गिरा दिया। उन्होंने कहा कि इतना महंगा इंजेक्षन इसाट्र हो के ठीक होते हैं। अपने कैसे गिरा दिया। उन्होंने कहा कि पचास जार का भी गिरा देता ना तो तुम कुछ नहीं कर पाती अभी। हम लोग चुप चाप वहां से सर हट गए थोड़ी दिर बाद वहां पे मेरे हस्बेन को मैंने देखा कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था यूरीन पास किया था कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था सर छै घंटे से वह उसी गंदगी पर पड़े हुए थे उन्होंने सब्सक्तों को बुलाया एक आदमी था जोती कुमार करके जोती कुमार जोती कुमार एक कंपाॉंडर था होहां पर उसको मैंने रिक्वेस्ट किया कि भाया प्लीज आप मेरे हस्बेन की मदद कर दीजे रात में यह लोग रुकने नहीं दे रहे हैं मुझे अपने पास इस इसने बोला ठीक है जरूर मदद करूँगा यह कहके और मैं अपने हस्बें से बात करने लगी इशारे से ही वह बात कर रहे थे मैं बोल रही थी अचानले से मेरा दूपट्टा खीचाया बहुत जोड से मैंने सोचा क्या हो रहा है तो मैंने पीछे मूरी तो मेरे कमर पे उस से देखता था ना नॉर्मली ही तो कहते थे आख निकाल लूगा क्या सोच के इसको देख रहे हैं और मेरे हस्बेर उस इन पे परे हुए देखते रहे कि मेरी वाहिप का कोई दूपट्टा कीच रहा है और जब मैंने उस आदमी को देखा ना तो मुस्कुरा रहा था मैंने यहां इसे तो पट्टा कीचा और मैं कुछ नहीं बोल पाई ढर से कि मेरे हस्बेर नेया पर है मेरी मां यहां पर कुछ कर देगा कर देगा इस ऑस्ट कोई य हम से बैठ गयी वार्मी मेरे भी लिए मुश्वाँ को लिए थी अदियान रखूंगता मैंने थीख ठीक है भई वे बेड़ पर एक अंकल मास उनका हट गया था और वो चिल्ला चिल्ला के नर्स को बोला रहे थे और मेरी मम्मी चिल्ला रही थी जल्दी आई यह मर जाएंगे कोई नहीं आया और अंकल ने दम तोड़ दिया ऐसे तीन चार लोग उस दो-तीन दिन के अंदर दम तोड़े हैं बिना केर के बिना नर्स के आए सारी नर्स टेबल कुरसी लगा के सो जाती थी कहती थी पागल हो गए हैं हम ही अब मढ़ जाएंगी इस कोरोना के चक्र में तो क्यों जॉब कर रहे हो छोड़ दो आपकी जगर कोई और आ जाएगा उसके बाद वहा बहुत खराब हो गई उन्होंने माया गंज रेफर कर दिया भागलपूर माया गंज ऑस्पिटल हम लोग अभी माया गंज आए माया गंज की और हालत खराब आई सीव में चार बेड़ था मेरे हस्बेन के बगल वाले बेड़ पे चार लोग छे से साथ घंटे में चार हुए वह नर्स को बोला रहे तो सिस्टर आ जाओ दिक्का थोड़ी है दिक्का थोड़ी है और सिस्टर नहीं आती थी एक अंकल तो बुलाते बुलाते उलटके गिर गए पूरा सर फूट गया ब्लड ब्लड और मर गए वह अंकल वहीं पे इतना मेरे हस्बें डर गया शाम अधर सब्सक्राइब अवर योण कभी आपके अव्यां दॉसमति की गवरी गइर उस्टर के उस्ट्रबटर नहीं फनिगत जा के लात दे चाहिया के तो लाइट ओफ ऑफ इमरजनसी के नाइट इंड दोक्टर का ला देख रहे है और हम दर्वाजा तक ने खोला, मेरे अस अज़ी हालट कि लो digging चैब मिरी दीडी चीज़ीत एग आफ कुल को फिर दीदिन उसी दिन सेजंगा होगे कि अक्रास ने कुलक का दशीज़ा होगा रहा कि आफ़ी साफ दिश। मथालन तुम गया मेरे यदिन से उनके दिमाग मी पुलट का पैठ गया समय के खोंग रहते रहे लड़ते रहे त्पिर उस दिन इतना वो डर गय वो बोले नहीं हमको कहीं बाहर लेकि चलो दिल्ली में सुर्ण बेट का किया बहुत पता नहीं था दिल्ली में कहीं भी जगह नहीं था हम पतना आए राजश्वर अस्पिटल में सर पतना है यहां पर इन्होंने कह मेरे हस्बेन रोने लगे कि मेरी वाइप को भेज दो वह रही कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोगों नहीं अलाओ किया सर अज मैंने देखा एंबुलेंस से हम लोग भागलपुर से पठना आये थे राजश्वर रास्ते में उनको तीन बार पौटी हुई थी सर उसी गंदे बेड पे उनको चार-पांच घंडे राजश्वर में सुलाया रहा मैं दस बर जाके बोली बाहर से कि सर प्लीज बेड क्लीन कर दीजिए वह हम लोग देख लेंगे ना एक डॉक्टर निकले मैंने बोला मेरे हस्बेन अंदर से ना बोल नहीं पा रहे थे ना अंदर से ऐसे बोला मेरे से नहीं रहा होगा मुझे किसी तरह से अंदर भीजवाई है तब उन्होंने जबरदस्ती मुझे अंदर भेजा और 37 से 74 मैंने कर दिया 10 मिनट में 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 बाबु का मेरे बाबु का उक्सिजन लेवल में बढ़ा दिया उसके बाद इन लोगों ने मुझे बोला मैंने बोला सर अटेंडंडेंड ललाट है जोडेंडंड है तो एक डॉक्टर ने मुझे बोला अटेंडंडेंड ने रहेंगे तो कैसे काम चलेगा सब तो को धिवरा पर रहे हैं हम लोग इतना देखे ह हम लोग क्या मरी जाए खासते खासे सब को देखे बैठिये कि बाबू को मैंने जूस दाल डोटी सब कुछ पिलाया सर इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फॉर्स्ट दे बोला था ये बचेगा नहीं वो डॉक्टर सर तीन चार दिन बात कहता है टचुड क्या कर दिया अपने इनके साथ ये तो एकदम ठीक हो गए गजब का के लिए बाबू को खत्म कर देंगे इतना ऑकसीजन का किलत सर मेरा बाबू डर गया बहुत जादा ऑकसीजन सिलिंडर देखता था और कहता था हां वो खत्म हो जाएगा मैं प्लाइब प्लाइज अंदर में पता चला ये लोग ब्लैक्तिंग कर रहें अंदर में oxygen cylinder का जो कम जो ऑस्पिताल वाले हैं ना वो oxygen supply बंद कर देते थे ताकि बेचैन होके लोग खड़ी दे उन्हीं से हम भी खड़ी दे सर मैंने भी खड़ी दा क्या करते क्या करते हमें भी तो चाहिए था पर सो सुबह में हमारे पास एक ही cylinder था मेरे हस्बेंड को बाइप लगा हुआ था उनको दो सिलिंडर से जाना था एक ही सिलिंडर था सिलिंडर मांगते मांगते कहीं नहीं मिला सर मेरे हस्बेंड कहताम हो गया